हेलो दोस्तों दोस्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चनल ने भी बॉय में है दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जीपी रेटिंग कोर्स करने के लिए हम जा रहे हैं तो इंगलीज की कितना नोलेज होना चाहिए इंगलीज हमें कितना आना क्यों कि मेरा इंगलीज थोड़ा वीक है मैं इंगलीज अच्छे से जानता नहीं हूं तो क्या मैं जीपी रेटिंग करूं और करूंगा तो फेल हूंगा या पास थोड़ा इस पर आप एक वीडियो बना देंगे जिससे हमको हमको पता चाहिए गा कि हमें कितना नोलेज है और हम ये नोलेज लेके और जीपी रेटिंग कोर्स के लिए जा सकते हैं कि नहीं जिससे मतलब कंफर्म हो जाएंगे हमकी इंगलीज कितना आना चाहिए ताकि इंगलीज जाके और हमें बाद में पस्ताना ना पड़े कि केवल इंगलीज में पढ़ाया जा रहा है और हम फ श्त्सक बाद मेरे पास तो हम जीपी रेटिंग का कोर्स का जो एटमीशन है जीपी रेटिंग में ले ले नक्तरी टो बने रहे है मेरे पूरा इंगलीज का जो भी बताऊंगा क 메ते रहे हएं हुगं को मैं मर्चेंट ने भी से रिलेटेड वीडियो बनाते रहता हूँ और वेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफेकेशन आपको मिलता रहें तो इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं देखिए सभी लोग ध्यान से सुनेंगे जो जीपी रेटिंग कोर्स करने वाले हैं या अभी कर रहे हैं कर रहे हैं उनका तो ठीक है लेकिन जो करने वाले हैं ध्यान से सुनेंगे वीडियो को इंगलिस का कितना नोलेज होना चीए इतना तो knowledge होना ही चाहिए कि English में जो आगे वाला बोल रहा है तो वो पुरा समझ में आए क्योंकि GP rating का जो course होता है पढ़ाया जाता है तो English में जो sir लोग होते हैं पढ़ाते हैं चाहे principal हो गए, captain हो गए या chief engineer sir होते हैं तो जो वो बोलते हैं तो English में ही बोलते हैं तो वो आपको समझ में आना चाहिए कि वो क्या बोल रहे हैं ऐसा नहीं है कि प्रॉपर English में ही GP rating का खोर्स होता है इंग्लिस में बोलने के बाद वो लोग आपको हिंदी में भी बताएंगे आप यह बोलेंगे कि sir समझ में नहीं आया I not understand तो sir फूद फीट से उसको आपको हिंदी में समझाने के कोसिस करेंगे और और आप जब किसी से बात करते हैं तो आप किलियरली बात कीजिए आपका प्रोनाउंसियेशन जो होना चीए इंग्लिस का वो एकदम किलियर होना चीए कोई-कोई लड़का का होता है जो यह समझ पाए कि आप क्या बोल रहे हैं यह तो हो गया समझने और बताने के बारे में कि आगे वाला कि बोल रहा हूँ समझ में आना चीए और आप भी थोड़ा बहुत ज्यादा नहीं मैं यह नहीं बोल रहा हूं पर ओपर पूरा इंग्लीस बोली है मुझे खुद नहीं आता है इंग्लीज बोन ले मैं आपको क्या बताऊंगा और मैं जी पी रेटिंग कोर्स करके भी आया हूं तो आपको इतना इंग्लीज आना चाहिए कि आप थोड़ा बहुत जरूर बोल सकें अपने बारे में बता सकें या जो जो कुछ भी पढ़े हो और एक बात जो लोग स बनाते हैं सहरो लोग बन्वाते हैं तो वो नोस आपको याद करना होता है तो यह भी हाना चाहिए कि आपको इंग्लीज का मतलब जो आप याद कर रहे हैं आपको याद भी हो जाना चाहिए एक यहों कि बहुत मोटा मोटा नोट से लिखाय जाता है GSK का और M.E.K. का M.E.K. का तो थोड़ा कम रहता है लेकिन GSK का बहुत ज्यादा रहता है तो इतना होना चीए कि आप इंग्लिज स्टडी करते टाइम स्टडी करें ऐसे कि आपको याद हो जाए कोई-कोई लड़का का थोड़ा दिमाग उतना ज्यादा काम नहीं करता है जिसे वो किसी चीज को जल्दी से जल्दी लर्न नहीं कर पाते है तो उनको थोड़ा दिक्कत होता है तो ऐसे आप में भी बहुत से बच्चे होंगे जिनको याद करने में दिक्कत हो रहा होगा तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि एक ही चीज को बार-बार आपको 6 महिने पढ़ना है माल लिजे आपको एक बार आपका नोट्स बन गया उसी नोट्स को आपको जितना भी टाइम बचेगा उसी नोट्स से आपको पढ़ना है तो आप अपने मन से आप देख लीजे कि आप कितना इंगलिस पढ़ लेते हैं और याद हो जाता है कि नहीं और यदि आप फिर से आपको कोई कोई कोश्चन करेगा तो आप एंसर दे सकते हो कि नहीं और जो question लिखाये जाता है notes में MEK का और GSK का notes जो होता है जो सर लोग question लिखाते हैं सेम वही question survey पुछेगा कई बच्चे पुछ रहते कि English में ही पुछता है तो कैसे पुछता है हम नहीं समझ पाएंगे तो क्या होगा जाइड सी बात है जब एक ही question को आप बार बार पढ़े होंगे तो आपको knowledge होगा कि हम जो पढ़े हैं यह survey भी वही पुछ रहे हैं तो आपके दिमाग में आएगा कि हाँ इसका answer यही होगा तो question जो होता है आप पढ़े रहेंगे तो English में पुछे भले सर्वेयर पुछेगा English में ही तो फिर भी कोई दिकत नहीं क्योंकि आप वह question खुद पढ़े होंगे क्योंकि नया question कुछ नहीं होता है जो भी survey पुछता है वह notes से भी पुछता है और oral question पुछता है क्योंकि हम लोगों का जो एक जाँ हुआ last exam तो सबसे ज्यादा question हम लोगों को note से oral book से ही पुछा गया था जो oral question था उसमें से ज्यादा question पुछा गया था और notes जो बनवाए थे सर उसमें से question नहीं पुछा था उतना कि पूछा था दो बड़ान को पर लेता है तो चोटा वोड को पंडने में जादा दिक्कत नहीं हूता है किसी को जो तुड़ा बड़ा होता है उसमें प्रोब्लम होता है तो इतना तो इंगलीस आना चाहिए कि आपको छोटा हो या बड़ा हो पूरा पूरा नोलेज होना चाहिए कि आप पूरा पढ़ लें कोई दिक्कत ना हो पढ़ने में पढ़ने तो पूरा आना चाहिए कि आप पढ़ नहीं पाएं तो चांसेस हैं कि आप GP rating course fail कर सकते हैं तो आप पहले से यदि आप कम जोड हैं तो आप जाइए और अपना admission लीजिए English का जनकारी लीजिए थोड़ा बहुत और English अपना थोड़ा बहुत अच्छा हो जाए जब आपका English आपको लगने लगे कि हाँ इंग्लिस की जनकारी थोड़ा बहुत हो गया है उसके बाद आप admission लें क्योंकि छे महीने का course होता है तो course तो हमेशा होते ही रहेगा तो माली जिए आप पहले admission ले लिए फेल होगे उससे कोई फायदा नहीं तो आप पहले English के जनकारी ले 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 यदि इतना English जितना बारे में English के बात क्या हूं उतना English यदि आपको नहीं आता है कि कोई बता रहा है क्या बोल रहा है हो समझ जाए या थोड़ा बहुत पढ़ ले ठीक है इसके बाद आते हैं कि कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि भाया जो सर्वेयर आते हैं यदि English में पूछ रहे हैं और हम हिंदी में बता हैं तो पास करेगा कि नहीं करेगा तो इसके बारे में मैं बता देता हूं इसी वीडियो में क्यों सर्वेयर जो इंटर्वियो हो रहा है जिसका एक्जाम हो रहा है तो जिसका एक्जाम हो रहा है लड़का हमें मतलब इंसोर इस कोस्चन का एंसोर जानता है कि नहीं जानता है यदि सर्वेयर को भी हिंदी आता है तो आप हिंदी में बताएंगे तो सर्वेयर आपको फेल नहीं करेगा व तो आप हिंदी में भी एंसोर दे सकते हैं सर्वियर को लेकिन एकदम पूरा-पूरा हिंदी में नहीं देना है क्योंकि उसको ऐसा लएगा कि लड़का इंग्लीज बिलकुल नहीं जानता है तो वो फेल कर देगा क्योंकि मर्चेंडे भी आपको अधर कॉंट्री में जाना है तो अधर कॉंट्री में जाएंगे तो एक ही लोंगेज होता है चाहें किसी भी ऑबर वर्ल्ल किसी भी किसी भी देस में चले जाएं तो एक ही लोंगेज बनाया गया जो इंग्लीज हर देस के नागरी को पता होता इंग्लीज एक ऐसा सब्द नॉंगबेज है जो सबको आना चीए और हर मतलब पूरा देस में बोला जाता या हर कॉंट्री में बोला झाल को ही तो कि पता सकते हैं किवी इंडिया कई होता है तो इंडिया में जो भी रगतальных को ही राज्य तो आप कोसिज करिएगा कि जो अभी study कर रहे हैं, जिनका एक्जाम होगा, जनौरी बैस के पहले, December में आप लोग का एक्जाम होगा, तो आप कोसिज करिएगा कि हम हिंदी में बताएं, लेकिन उसमें English mix करके बोलें, ताकि सर्वेयर को यह न पता चले, कि आपको इंग्लिस बिलकुल नहीं आता है ठीक है यदि आप हिंदी में भी बताते हैं तो कोई दिकत नहीं है आप जरूर पास होंगे लेकिन आपका एंसर जो होना चाहिए एकदम complete accurate एकदम right answer होना चाहिए यह नहीं कि कहानी बनाने लगे आप हिंदी में भी क्योंकि और जयनत करिए और history जयता से जयादे आप history hard कीजिए क्योंकि जिससे आपको ज्यादा आपको बोलना नहीं पड़ेगा और English के छोटे से लाइन आप बोलके आप पूरा एक बड़ा question का answer दे सकते हैं तो अब आपके हिसाब से आप अपना देख लिजिए कैसे आपको पढ़ना है तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में नहीं जनकारी के साथ तो बाई-बाई